Hi guys, you are watching my channel Ahsan pets. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं AHSAN ZAFAR कराची पाकिस्तान से। तो हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप जानते हो, कॉकटेल मेरी पहली मोहब्बत। तो गाइस आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा exhibitionbudgies के बारे में, इनका जो केज साइज़ है वो, और इनकी फीड, इनका ब्रीडिंग रेशो, इनका केज साइज़ जो है वो कितना मैटर करता है इनकी ब्रीडिंग पे। देखें, जितने भी exhibitionbudgies के सक्सेसफुल ब्रीडर्स हैं वो ऑब्वियसली पाकिस्तान से बाहर हैं। यूरोपियन कंट्रीज़ में इनका बहुत ज़्यादा रुझान है, ख़ास करके टर्की में या बाकी जो दूसरी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। पाकिस्तान में भी इनकी ब्रीडिंग हो रही है और बहुत अच्छे लेवल पे हो रही है। बट अगर एज़ कंपेयर टू आप अगर यूरोप से कंपेयर करवाएंगे तो यूरोप तो बहुत आगे है इस चीज़ में, क्योंकि यूरोप में तो बहुत पैशन है इस चीज़ का। पाकिस्तान में थोड़ा सा कम है, बट अब ये दोबारा ट्रेंड में आ रहा है। देखें, मैंने अब काफ़ी लोगों को देख रहा हूँ कि वो budgies की तरफ पलट रहे हैं और budgies में फिर वो एग्जीबिशन की तरफ भी आ रहे हैं। एक वक्त था जब बीच में लोग budgies लेना छोड़ दिए थे लोगों ने, exhibitionbudgies जो हैं वो लेना कम कर दिए थे लोगों ने, कॉमन budgies पे ज़्यादा काम कर रहे थे और कॉमन budgies को चला रहे थे। एग्जीबिशन के बारे में बहुत सारी गलतफहमियाँ एक, एक दो लोगों ने फैलाई और वो मल्टीपल हो जाती हैं बातें। आप किसी को बताते हैं, वो किसी को कुछ बताता है, वो किसी को कुछ बताता है। तो अजीब अजीब बातें मैंने मार्केट में सुनी थी लोगों के मुंह से कि इसका स्कोप नहीं है, ये यूरोप में सक्सेसफुल हैं, पाकिस्तान में ब्रीड नहीं कर सकते, ये खाली एक ही ब्रीड करते हैं पूरे साल में। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होती बहुत सारी बातें और वो गलत तरीके से लोगों को मिस इंटरप्रेट कर देते हैं, लोगों को गलत गाइड कर देते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। अगर आपने वेल मेंटेन्ड किया हुआ है इसको, कमरे में रूम टेम्परेचर अगर आपने अच्छा किया हुआ है, एटलीस्ट अगर आपके पास वेंटिलेशन सिस्टम भी प्रॉपर है तो भी आपके पास ब्रीड आ जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि आप एसी लगाएंगे तो ही ब्रीड आएगी। हाँ, अगर कोई बंदा एसी अफोर्ड कर सकता है या एसी लगा सकता है या सोलर पैनल पे एसी चला सकता है तो उसके पास तो बहुत अच्छा सिस्टम हो जाता है, यानी कि वो तो और भी अच्छे से ब्रीड ले सकता है। तो इसमें यानी कि अब रुझान बढ़ रहा है। पाकिस्तान में मैं देख रहा हूँ कि दोबारा लोग ख़रीदना शुरू हो गए हैं exhibition budgie। पहले exhibitionbudgies की आज से कुछ टाइम पहले प्राइस थोड़ी नीचे आ गई थी, बट अब दोबारा से हाइप क्रिएट हो रही है। और हाइप देखें कौन बनाता है, हम लोग ही बनाते हैं। मैं वीडियोस डाल रहा हूँ, बना रहा हूँ, अब आपको शौक़ पैदा होगा, आप ख़रीदने जाएंगे, डिमांड बढ़ेगी। जब डिमांड बढ़ जाती है किसी चीज़ की तो फिर उसकी प्राइस भी बढ़ जाती है। ये तरीका होता है। इसीलिए मैं कहता हूँ किसी बर्ड को अंडर एस्टिमेट नहीं करना। तो पहले इनके केज साइज़ के बारे में बात कर लेते हैं। एक तो बहुत बड़ी गलत फहमी फैलाई जाती है कि इनको केज साइज़ बड़ा चाहिए होता है या ऐसे है या वैसे है। भाई इनको केज साइज़ की ज़रूरत इतनी ज़्यादा बड़े की नहीं पड़ती, क्योंकि मेरी ख़ुद मैंने यूरोपियन ब्रीडर्स से बात की है, फेसबुक पर भी मेरे पास हैं, मेरे पास, अ, सिग्नल पे भी मेरे से राब्ते में होते हैं वो, तो मैंने ख़ुद उनसे बातचीत की है। जब मैं वीडियोज़ लेता हूँ तो पूछता भी हूँ बहुत सारी चीज़ें।
तो वो मुझे बताते हैं, कहते हैं कि इनकी फ़िज़िकल एक्टिविटी बहुत कम है, बहुत कम फिज़िकल एक्टिविटी है। तो हम लोग बहुत छोटे छोटे पिंजरों में ब्रीड करवाते हैं। ये लोग इतने छोटे पिंजरों में ब्रीड करवाते हैं कि अगर आप देखेंगे ना इनका ब्रीडिंग केज कितना छोटा होता है तो आप हैरान हो जाएंगे। यानी कि वो बॉक्सेस जिसमें हम लोग डाल के इनको बेचने के लिए जो तस्वीरें लगाते हैं, शूट करते हैं, जैसे ये बॉक्स आपको नज़र आ रहा है, इतने इतने केजेस में भी इन्होंने ब्रीड ली हुई है। फ़र्क इतना है कि इतना केज है छोटा सा और बॉक्स जो है वो बाहर से लगा हुआ है। तो मैंने एक ब्रीडर से पूछा कि तुम्हारे केज बहुत छोटे हैं यार, इसमें कैसे इतनी सारी ब्रीड आ रही है तुम्हारे पास? तो उसने बताया भाई कि आप exhibitionbudgies को जितना बड़ा केज दे दो पेयर को, वो उसकी मूवमेंट बहुत कम होती है। ये स्टिक पे बैठे रहते हैं, बहुत कम एक्टिविटी है इनकी। कॉमन budgies की बनिस्बत अगर देखा जाए तो इनकी एक्टिविटी इतनी नहीं है। कॉमन budgies जो हैं वो फुदकते हैं, वो बहुत तेज़ तेज़ फ्लाई मारते हैं, वो ये फ्लाई नहीं करते, यानी ये उड़ते नहीं हैं भाई, ये पकड़ पकड़ के नीचे उतरते हैं, दाना खाते हैं, पकड़ पकड़ के डंडी पे बैठ जाते हैं। तो जो चीज़ मूवमेंट कम कर रही हो उसको आप छोटा पिंजरा दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन छोटा पिंजरा अगर आप दे रहे हैं तो भाई आपने डाइट पे बहुत फोकस रहना होगा। उसकी वजह यह है कि आपका बर्ड एक तो उसकी एक्टिविटी कम है, फिर उसका पिंजरा भी आप छोटा दे रहे हैं, तो फिर उसको डाइट भी ऐसी दें कि वो कम से कम कम एक्टिविटी में उसको डाइजेस्ट कर सके, ठीक है। तो आपने exhibitionbudgies को सिर्फ आपने बारीक कंगनी देखनी है, बारीक कंगनी देनी है, लाल कंगनी देनी है, बस ये दो चीज़ें देनी है। इसके अलावा भाई कुछ भी नहीं देना, कुछ करने की ज़रूरत नहीं। सलाद पत्ता डाल दिया करो, सलाद पत्ता जो हो गया ये डाल दिया करो, सॉफ्ट फूड में सलाद पत्ते का ही इस्तेमाल करो, बस ये चीज़ें आप डालें और इतनी अच्छी आपके पास ब्रीड आएगी प्रॉपर तरीके से। इसके अलावा आपने कुछ नहीं करना। अगर आप हैवी फीड बना देते हैं, लवबर्ड वाली फीड अगर आप इनको देंगे एग्जीबिशन को, तो ये बहुत जल्दी फ़ैट में आ जाते हैं। तो आपने इनको फ़ैट, फ़ैट से बचाना होता है। तो फ़ैट से आप कैसे बचाएंगे? फ़ैट का यही तरीका है कि जो सिंपल फीड मैं आपको बता रहा हूँ आपने ये देनी है। अगर आप पिंजरे भी छोटे ले रहे हैं और exhibitionbudgie है उसकी एक्टिविटी ऑलरेडी कम होती है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा हैवी फीड देंगे तो उनको फ़ैट आ जाएगा। ये मैंने आपको समझा दी ये बात। फिर मेरी बताई हुई फीड देंगे तो ब्रीड प्रॉपर आएगी आपके पास, कभी आपका बर्ड फैट में नहीं आएगा। ये याद रखें कि कॉमन बजी अगर फ़ैट में आ जाए ना, मिसाल के तौर पे कॉमन बजी है आपके पास और उसकी मादी फ़ैट पर आ गई है, फीमेल जो है वो फ़ैट उसको चर्बी लग गई है, चर्बी में आ गई है और अपनी ब्रीड उसने रोक दी है, तो ऐसी फीमेल जो कॉमन होती है ना, जो छोटे साइज़ की नॉर्मल ऑस्ट्रेलियन बजी होता है जो, वो आप पकड़ के आप किसी दूसरे केज में सेपरेट कर दें, उसको मेल से अलग कर दें और उसको सिंपल दाना दें कंगनी, तो वो दो ढाई महीने में बिल्कुल सही हो जाती है, उसकी चर्बी ख़त्म हो जाती है बॉडी से। लेकिन जो exhibitionbudgie है ना, इसको अगर फ़ैट आ जाए तो फिर बेटा वो सही नहीं होता, बड़ा मसला हो जाता है, सालों निकल जाते हैं, फिर वो पीस बेचना पड़ता है, वो सही नहीं होता क्योंकि इनकी फ़िज़िकल एक्टिविटी बहुत कम है। तो ये फ़ैट अपना लूज़ नहीं कर पाते, फ़ैट को वेट जो है ना मज़ीद गेन होता रहता है और फ़ैट इनका जो है ना मेंटेन रहता है, तो फ़ैट को तोड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये चीज़ें खाली इन सब चीज़ों को समझने की ज़रूरत होती है। मैंने ख़ुद पाकिस्तान में, ये आप क्वालिटी देख रहे हैं, ये तो खैर बाहर की क्वालिटी है, पाकिस्तान की नहीं है, ये पाकिस्तान के बाहर की वीडियोज़ हैं तमाम की तमाम, लेकिन आप क्वालिटी देख रहे हैं, सेम क्वालिटी मैंने पाकिस्तान में ख़ुद देखी है, कई लोगों के पास मैंने देखी है। ऐसे लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, उनको पता नहीं है, बट ब्रीड करवाने का पता है उनको, ब्रीड कैसे ली जाती है। तो ये दो चार चीज़ें होती हैं, इनको टैकल करना होता है बड़े मामूली तरीके से, इतना कोई रॉकेट साइंस है नहीं जितना हमने बनाई हुई है। ये जो आप अंदाजे लगाते हैं ना बैठ के चारपाइयों पे, ये इसका मुंह बड़ा है, ये ब्रीड कम करता होगा, अरे भाई ऐसे थोड़ी होता है यार, इस तरह की इलॉजिकल बातें कौन करता है। ये चीज़ें होती हैं। कई लोग कहते हैं ये उड़ नहीं सकते, ये तो वैसे ही बेकार होते हैं, बीमार होते हैं, ये जो चीज़ उड़ ना सके उससे ब्रीड नहीं लेनी चाहिए। पता नहीं कौन कौन सी बातें, कौन कौन से मंतक पेश करते हैं लोग, और ये चीज़ें इतनी तेज़ी से स्प्रेड आउट होती हैं ना। हमेशा याद रखें, जो झूठी बात होगी ना, जो बात जितनी झूठी, जितनी घटिया, जितनी बेतुकी होगी ना, वो उतनी ज़्यादा फैलती है। ये आप हमेशा देख लें कि मैंने ख़ुद भी ये देखा है कि ऐसे लोगों में बैठा हूँ मैं जो ब्रीडिंग करवा तो रहे हैं, बट उनको प्रॉपर तरीके से किसी को समझाना नहीं आता, और कई बातें तो ऐसी हैं जो उनको ख़ुद भी नहीं पता, तो वो इस, इस इतनी अजीब व गरीब किस्म की बातें बता देते हैं कि सुनने के बाद बंदा डाउट में आ जाता है कि पता नहीं ये सही कह रहा है या नहीं कह रहा। और जो लोग यकीन कर लेते हैं उन चीज़ों पे, वो फिर बहुत सारी चीज़ें अपनी खो देते हैं वो इसी वजह से। तो इस पर खाली टाइम देना पड़ता है। अब इनके पास इतनी म्यूटेशन, यार देखें इस साइज़ में भी, एग्जीबिशन साइज़ में भी डिफरेंट साइज़ आ रहे हैं, मतलब एग्जीबिशन में भी डिफरेंट साइज़ आ गए हैं। अब एग्जीबिशन से भी ऊपर का साइज़ आ रहा है जिसको डबल एक्सल कहा जाता है, लायन फेस कहा जा रहा है। अच्छा, एग्जीबिशन में डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी आ गई है, डिफरेंट म्यूटेशन आ गई है एग्जीबिशन के अंदर ही। किसी के सर से बाल खड़े हुए हैं, एक होता है क्रस्ट, क्रस्ट नहीं, आगे से बाल खड़े हुए हैं, किसी के चेस्ट पे फूल बना हुआ है, ठीक है। ये इस तरह की म्यूटेशंस आ रही हैं। किसी के जो है वो, आ, सामने चोंच के पास से नीचे दाढ़ी बन रही है, बहुत लंबी बन रही है। अब आप ये क्वालिटी देख रहे हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये, ठीक है। फ्लाई तो ये करते नहीं है, तो इनको आप हाथ में भी पकड़ सकते हैं, ये काटते भी नहीं है क्योंकि इतने इनके बाल इतने होते हैं ना पूरे जिस्म पे कि ये काट नहीं पाते। आपको मुंह के पास भी बाल बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ये काटते नहीं हैं इतना। देख रहे हैं कितने यानी कि प्लेफुल हैं कि आप पिंजरे से निकाल भी लेंगे इनको, ये आपको कुछ भी नहीं करेंगे। और क्वालिटी चेक करें माशाल्लाह, हेड चेक करें आप। इस तरह के काम आप भी कर सकते हैं भाई, आप भी ब्रीड करवा सकते हैं। मेरे काफ़ी दोस्त हैं मुझसे पूछते हैं यार एग्जीबिशन के बारे में बताओ, बनाया करो वीडियो, हम एग्जीबिशन के बारे में सोच रहे हैं। तो देखें इसका माशाल्लाह रेट भी बहुत अच्छा है भाई। ए, अच्छी क्वालिटी का अगर आप एग्जीबिशन लेंगे ना, इम्पोर्टेड, जो इम्पोर्टेड होगा अच्छी क्वालिटी का लायन हेड, वो कम से कम भी भाई आपको डेढ़ से दो लाख रुपए तक का भी पड़ जाता है, अच्छा कलर अगर आप ले रहे हैं। वैसे अगर आप लोकल ले रहे हैं तो भाई वो तो आपको बीस हज़ार में भी पेयर मिल जाएगा, बीस हज़ार में मिल जाएगा, पंद्रह हज़ार में मिल जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी है उसकी। लोकल की बात कर रहा हूँ मैं, पाकिस्तान में जो लोकल हैं वो आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार इसमें मिल जाते हैं आराम से। लेकिन अच्छी क्वालिटी अगर आप अच्छे बच्चे ले रहे हैं, इंपोर्टेड बच्चे ले रहे हैं, एक अच्छी लाइन ले रहे हैं, बड़े हेड की लाइन ले रहे हैं, तो वो आपको ऑब्वियसली डेढ़ लाख, कम से कम एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख ये रेट है। और कलर पे डिपेंड करता है म्यूटेशन कौन सी है। तो ग्रीन म्यूटेशन लेते हैं तो वो वाइल्ड कलर है, सस्ता मिल जाता है।
ठीक है, जितना कलर अच्छा लेंगे, यूनिक लेंगे, रेयर कलर लेंगे, उतना ज़्यादा वो एक्सपेंसिव होता है। और इसकी बहुत डिमांड चल रही है, लोग अब वापस आ रहे हैं तो exhibitionbudgie मिल ही नहीं रहा मार्केट में, किसी बंदे के पास एग्जीबिशन नहीं है। आप पता कर लें, आप ख़रीदने के लिए ट्राई कर लें, ओ एल एक्स पे सर्च करें, आपको रिटायर पीसेस मिलेंगे ख़राब, जिनको फ़ैट आया हुआ है या जो ब्रीड नहीं कर सकते या जो ब्रीड कर करके ख़त्म हो चुके हैं। तो ये हाल चल रहा है इस वक्त मार्केट में। तो budgies की वैल्यू बहुत तेज़ी से उठी है ऊपर इन दिनों में, क्योंकि मैं खुद वीडियो बनाता हूँ, आधे से ज़्यादा शौक़ और अवेयरनेस वो तो मैंने लोगों में भर दी है। काफ़ी चैनल वाले हैं जो देख के अब मेरी बातें जिस तरह मैं बताता हूँ, अब वो भी इंफॉर्मेशन देना शुरू कर दी है उन्होंने। तो देखें, मुझे तो कोई इसमें बुराई नहीं है, मतलब मुझे तो अच्छा लगता है जब मैं देखता हूँ मेरे ही जुमले जो मैं बात कर रहा हूँ ना, वो रिपीट हो रही हैं कुछ चैनल पे, सेम एज इट इज़ लिख लिख के भाई स्पीच तैयार हो रही है, जो मैं लिख रहा हूँ वीडियो में बना रहा हूँ। मिसाल के तौर पे जो वीडियो मैंने बनाई है ना, एक भाई साहब पूरी पूरी लिख रहे हैं मेरी बातें, पूरी लिखने के बाद सेम एज इट इज़ अपनी वीडियो में बोल रहे हैं। यार बंदा थोड़ा बहुत चेंज कर लेता है, अपने वर्ड ले आओ। खैर बहरहाल चलें, अच्छी बात है, कोई अच्छी बात ही फैल रही है ना, अगर अवेयरनेस फैल रही है तो फैलने दें उसको। खैर मुझे अच्छा लगता है, मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता, और ना मैंने कभी इस चीज़ को गलत समझा है, ठीक है। तो आप लोग भी खुश रहें, मेरे लिए दुआ किया करें हमेशा, सब लोग जितने भी लोग हैं, कोई मेरी वीडियो देखता है, मुझे पसंद करता है, मुझे अच्छा लगता है। आई होप कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।